कि आप सभी के एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस क्या होगा और जितनी भी चीजें हम डिटेल में आपको एक्सप्लेन करेंगे वो टॉपिक वाइज करेंगे।
करेंगे।
एनसीईआरटी की बुक कवर कर लेते हो तो उसके बाद आप सब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लगाने के लिए किंग्स इंडिया की बुक को परचेस करोगे। अगर ये सेक्शन बी के तो इन दोनों को आप और भी अच्छा कर लीजिए ताकि आप यहाँ पे अच्छा परफॉर्म कर सके और यहाँ पे तो आप निकाल ही लेंगे जितना आपको निकालना है। गुप्ता और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Delhi Polytechnic 2022 के एंट्रेंस एग्जाम प्रिपरेशन के लिए सिलेबस के बारे में। यानी कि फाइनली स्टूडेंट आज की जो हमारी वीडियो का टॉपिक है उसके अंदर हम डिटेल में एक्सप्लेन करने वाले हैं कि आप सभी के एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस क्या होगा और जितनी भी चीजें हम डिटेल में आपको एक्सप्लेन करेंगे वो टॉपिक वाइज करेंगे। टॉपिक वाइज का क्या मतलब है, हमने आपको प्रीवियस वीडियो प्रोवाइड कराया था, उसके अंदर मैंने आपको बता रखा था कि आपके कुछ सेक्शंस होते हैं, जैसे section number A, B, C, D and E. तो इस तरीके से आपके सेक्शन है। मैंने आपको बताया था कि अगर जिनको भी इंजीनियरिंग कोर्स करना है यानी कि फुल टाइम डिप्लोमा करना है, mechanical, civil, electrical, electronics, CS, इस तरीके से जितने जितने भी आपके ब्रांचेस है तो आप सभी को सेक्शन नंबर ए, बी और सी और साथ में आपको डी अटेंड करना होगा। सेक्शन नंबर ई में, सेक्शन नंबर ए में क्या था आपका, सेक्शन नंबर ए में आपके साइंस के क्वेश्चन थे, सेक्शन नंबर बी में आपके जनरल एप्टीट्यूड और रीजनिंग था, और उसका सेक्शन नंबर जो सी था उसके अंदर कम्युनिकेशन स्किल के क्वेश्चन आएंगे। और यहाँ पे डी सेक्शन जो था उसके अंदर आपके डिजाइन ओरिएंटेड जो कोर्स करना चाहते हैं उनके लिए उन पॉइंट है और उसके अंदर डिजाइन ओरिएंटेड क्वेश्चन आएंगे। तो और ई जो आपका सेक्शन था उसके अंदर आपके फार्मेसी वाले स्टूडेंट के लिए यानी कि क्लास ट्वेल्थ की आपकी साइंस आएगी उसके अंदर। यहाँ पे हमने प्रीवियस वीडियो में बिल्कुल अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया था, अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी तो प्लीज उसे पहले देख लीजिएगा। यहाँ पे स्टूडेंट आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक है इसमें हम डिटेल में एक्सप्लेन करके आपको बताने वाले हैं टॉपिक वाइज कि सेक्शन नंबर ए में आपको कौन कौन सी चीजें पढ़नी है, सेक्शन नंबर बी में आपको कौन कौन सी चीजें पढ़नी है और इस तरीके से सेक्शन नंबर सी में आपको क्या पढ़ना होगा। प्लीज पूरी अच्छे तरीके से वीडियो को देखिएगा ताकि मैं सही तरीके से आपको सारी चीजें बता सकूं। और एक चीज आपको ध्यान रखना है कि कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि आपका यही पूरा कंफर्म सिलेबस है, मतलब इस तरीके से जो मैंने यहाँ पे कैटेगराइज कर रखा है तो बिल्कुल ऐसा नहीं लिख रखा है कहीं भी, मतलब जो भी इनकी साइड है ना, साइड पे ऐसा सिलेबस नहीं है। बस उन्होंने ये बोला कि जो आपका सेक्शन नंबर है वहां पे साइंस के क्वेश्चन आएंगे, सेक्शन नंबर बी में आपके जनरल एप्टीट्यूड और रीजनिंग आएगी, सेक्शन नंबर सी में आपके कम्युनिकेशन स्किल के क्वेश्चन आएंगे। तो उसके बेसिस पर मैंने सिलेबस लिखा है। हमने 2021 में भी इसी को फॉलो किया था और हम बिल्कुल उसी की तरह आज की वीडियो में हम बात करेंगे। यानी कि जो भी आपका 2021 है ना, 2021 में जो भी आपका एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस था उसी तरीके से मैं यहाँ पे आपको सारी चीजें गाइड करने वाला हूँ। तो सबसे पहले स्टूडेंट यहाँ पे देख लीजिए जो आपका सेक्शन नंबर ए था, सेक्शन नंबर ए में आपका क्या मेंशन था कि यहाँ पे आपके क्लास टेंथ के है ना, क्लास टेंथ के साइंस के क्वेश्चन आएंगे आएंगे आपके, मैंने मेंशन कर रखा था आपको। और यहाँ पे इनकी साइड पे मेंशन भी है कि 2021 में इन्होंने यही बोला था कि जो आपका सेक्शन नंबर ए है उसमें क्लास टेंथ के साइंस के क्वेश्चन आएंगे। और क्लास टेंथ की अगर बात करो तो यहाँ पे देख लो आपके इतने टॉपिक्स हो सकते हैं। सबसे पहला टॉपिक क्या है, सबसे पहला आपको चैप्टर कौन सा पढ़ना है, एनसीईआरटी की बुक से पढ़ना। सबसे पहले एनसीईआरटी की बुक से आप पढ़िएगा और जैसे आप एनसीईआरटी की बुक कवर कर लेते हो तो उसके बाद आप सब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लगाने के लिए किंग्स इंडिया की बुक को परचेस करोगे। किंग्स इंडिया बुक की मैं पीडीएफ आप सभी को जरूर प्रोवाइड करा दूंगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज जल्दी सब्सक्राइब कर लेना ताकि आप सभी के पास मैं जब भी प्रोवाइड करूँ तो आपको मिल जाए बुक। तो यहाँ पे देखिएगा, तो यहाँ पे आपके सारे कंटेंट मेंशन है। सबसे पहले आपको एनसीईआरटी पढ़नी है। एनसीईआरटी में जो सबसे पहला आपका चैप्टर है यहाँ पे आप देख सकते हो केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, इसको सबसे पहले पढ़ना है। दूसरा जो है आपका सेकंड नंबर का एसिड बेस एंड सॉल्ट, ये आपका सेकंड नंबर का चैप्टर होगा।
तीसरा जो आपका चैप्टर है यहाँ पे देखिए मेटल एंड नॉन मेटल, इसको आपको पढ़ना होगा। मैं अभी आपको ये भी बताऊंगा कि इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन सा है, ध्यान से देखिएगा। उसके बाद हम देखते हैं फोर्थ, फोर्थ हमारा क्या है, कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, ये आपका फोर्थ टॉपिक हो जाएगा। फिफ्थ हमारा है पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट, ये आपका फिफ्थ टॉपिक हो जाएगा। अगला हमारा देख लीजिए सिक्स नंबर का चैप्टर है लाइफ प्रोसेस, ये आपका लाइफ प्रोसेस हो गया। और ये आपके जितने भी चैप्टर थे वन से लेकर फाइव तक, ये आपके केमिस्ट्री के चैप्टर थे, केमिस्ट्री के चैप्टर थे ये। उसके बाद आपका बायो का स्टार्ट हो गया, लाइफ प्रोसेस हो गया, यहाँ पे कोऑर्डिनेशन एंड कंट्रोल हो गया इस तरीके से। अगला हमारे पे क्या एक आपका छूट गया, देखिए एट नंबर का आपका मेंशन यहाँ पे।
यहाँ पे देखिए
नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है आपका एट्थ है, उसमें लिखा हुआ है आपका how do to organism reproduce, ठीक है, आपका एट टॉपिक हो जाएगा। आपका नौवें नंबर का टॉपिक छूट चुका है, वो आप लिख लीजिएगा। जो आपका नौवां नंबर का चैप्टर है ना एनसीईआरटी में हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन, वो भी आपका आएगा। उसका देख लीजिए हमारा नेक्स्ट क्या है टेंथ नंबर पर, तो ये आपका पूरा बायो हो गया, यानी कि छठे से लेकर जो आपका एक नाइन छूटा छूट रखा है हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन वाला, उसको लेकर पूरा ये बायोलॉजी का हो गया आपका। बायोलॉजी के बाद यहाँ पे देख लीजिए हमारा क्लास टेंथ की, अब आपकी फिजिक्स स्टार्ट हो जाएगी। फिजिक्स से हमेशा क्वेश्चन बनते हैं, एक चीज आप ध्यान देना, फिजिक्स से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो फिजिक्स वाला पोर्शन बिल्कुल सही तरीके से करना, केमिस्ट्री वाला बिल्कुल सही तरीके से करना, बायो को थोड़ा सा आप ढील दे सकते हो, इन दोनों पोर्शन को सही तरीके से करना है। और देखो केमिस्ट्री और फिजिक्स में से भी आप फिजिक्स को सही तरीके से करिएगा। तो अगर हम फिजिक्स की बात करें तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपका है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर, यहाँ से तो क्वेश्चन बनना ही बनना है, यानी कि लाइट एंड ह्यूमन आई से यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है। अगला आपका इलेवंथ नंबर का इलेक्ट्रिसिटी, यहाँ से भी क्वेश्चन बनेगा, इस चीज को आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपका ट्वेल्थ नंबर का magnetic effect of electric current, ये भी आपका अच्छा अच्छा आपका चैप्टर है, इसको भी करना है। अगला हमारे पे नेक्स्ट देख लीजिए, एक आध क्वेश्चन यहाँ से बन जाते हैं सोर्स ऑफ एनर्जी, और उसके बाद हमारा एंड our environment, तो इसमें से भी आपके क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो इन चीजों को आपको ध्यान रखना है, आपका साइंस का पूरा कंप्लीट सिलेबस हो गया। और मैं बात करूं इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन सा है, तो यहाँ पे देख लीजिएगा। सबसे पहले तो आप यहाँ से ये वाला चैप्टर जरूर पढ़ेगा, metal and non metal, carbon and its compound important, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपके क्वेश्चन बनते हैं। और पीरियोडिक क्लासिफिकेशन, इसको सही तरीके से पढ़िएगा। और यहाँ पे आ जाइए तो हम बोलेंगे इलेक्ट्रिसिटी ठीक तरीके से पढ़ना, और उसके बाद आपका है लाइट, लाइट वाला चैप्टर सही तरीके से पढ़िएगा। ये दोनों ही चैप्टर यहाँ पे इंपॉर्टेंट है और ये दो चैप्टर यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए जो आपका इस तरीके से लिखा हुआ है ना, सॉरी मेरा मतलब ये तीन चैप्टर थे आपके केमिस्ट्री में, यहाँ पे आप बोल सकते हो कि आपका लाइफ प्रोसेस वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से आपके क्वेश्चन बनते हैं पेपर में। तो इन चीजों को आप ध्यान रखिएगा, मैंने बिल्कुल सही तरीके से एक्सप्लेन करके बताया है। अगला देख लीजिए, अगला क्या है हमारे पे सेक्शन नंबर बी। तो अगर हम सेक्शन नंबर बी की बात करें तो उसके अंदर क्या था आपका एप्टीट्यूड था, है ना, एप्टीट्यूड एंड लॉजिकल रीजनिंग, है ना, लॉजिकल रीजनिंग था आपका। तो यहाँ पे हम आपको बताना चाहते हैं लॉजिकल रीजनिंग और एप्टीट्यूड करने से पहले आप लोगों को पहले ये जो है ना आपके मैथ जो भी होता है उसको हम एक तरीके से लॉजिकल रीजनिंग ही कहते हैं, मेरा मतलब लॉजिक ये एप्टीट्यूड ही कहते हैं, जनरल एप्टीट्यूड ही कहते हैं। रीजनिंग तो अलग चीज होती है, जैसे रीजनिंग का मतलब क्या हो गया, जैसे कि मान लो इस तरीके से बना के दे दिया, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे टू है, इस तरीके से ट्रायंगुलर फॉर्म में, तो यहाँ पे क्या आएगा, मतलब कुछ इस टाइप का जो क्वेश्चन होते हैं, जैसे मान लो टू है, फिर थ्री आया, फिर फाइव आया, फिर एट आया, तो बताइए अगला क्या आएगा, इस तरीके से, मतलब इसको बोलते हैं रीजनिंग। एप्टीट्यूड अलग चीज होते हैं, ट्रेन वगैरह वाले जो क्वेश्चन होते हैं, यहाँ पे एवरेज वाले जो क्वेश्चन होते हैं उन सभी को हम क्या बोलते हैं, यहाँ पे हम उसको एप्टीट्यूड ही कहते हैं। तो एप्टीट्यूड पढ़ने से पहले है ना आप एक बार इनको जरूर पढ़ लीजिएगा, एप्टीट्यूड भी इन्हीं में से बनता है आपका, ठीक है। तो हम इसके ऊपर क्वेश्चन करा देंगे आर डी शर्मा वाले बुक से, राइट। तो यहाँ पे देख लीजिए सबसे पहले आपका अलजेब्रा सेक्शन से अगर हम बात करें तो रियल नंबर, इसमें से क्वेश्चन आना ही आना है, रियल नंबर में से क्वेश्चन आता ही आता है यहाँ पे। उसके बाद आपका है पॉलिनोमियल, इसमें से आपका आएगा। अगला देख लीजिए सेकंड नंबर का क्या हमारा linear equation in two variable, इसको सही तरीके से पढ़ना आप। उसके बाद नेक्स्ट देख लीजिए quadratic equation, most important chapter AP, यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है यहाँ पे, क्योंकि वर्ड्स प्रॉब्लम बनते हैं आपके। अगला देख लीजिए हमारा नेक्स्ट क्या है ट्रिग्नोमेट्री, वेरी इंपॉर्टेंट, यहां से तो हर एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन पूछा ही जाना है। यहाँ पे सबसे पहले दे रखा है आपका ट्रिग्नोमेट्री और हाइटो हाइट वाला जो हाइट एंड डिस्टेंस वाला आपका चैप्टर होगा, इसको सही तरीके से आप पढ़ लीजिएगा, बिल्कुल सही तरीके से। अगला क्या हमारा इलेवन, मेरा मतलब सेवन, सेवन नंबर में आप देख सकते हो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, इसको भी आपको सही तरीके से पढ़ना है। एट्थ नंबर पे आपका सिमिलर ट्रायंगल से भी क्वेश्चन मिलते हैं आप लोगों को। उसके बाद सर्कल और कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन से ना के बराबर क्वेश्चन आते हैं, सर्कल से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, राइट। अगला देख लीजिए हमारा क्या है मेंसुरेशन। अगर हम बात करें मेंसुरेशन की तो देखिए यहाँ पे दसवें नंबर का आपका कौन सा चैप्टर है, एरिया एंड पैरामीटर, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अगला देख लीजिए इलेवंथ नंबर पे आपका मेंशन है सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम, यहां से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अगला हमारा नेक्स्ट जो चैप्टर है यहाँ पे आप देख सकते हो स्टैटिक्स हो गया और प्रोबेबिलिटी हो गया, प्रोबेबिलिटी से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट, इस चीज को आप ध्यान रखिएगा, राइट। तो ये हमने आपको बता दिया सेक्शन नंबर बी के बारे में। सेक्शन नंबर बी अभी इनकम्प्लीट है, इसके अभी और भी क्वेश्चंस हो सकते हैं, मतलब यहां से वेरियस टाइप के आपको क्वेश्चंस वगैरह बनते हैं, तो इसका हम क्वेश्चंस वगैरह आपको प्रैक्टिस करा देंगे, ना ही सिर्फ एनसीईआरटी से बल्कि मैं आपको सारी बुकों से करा देंगे। जैसे आपका हो गया किंग्स इंडिया की बुक, उसके बाद आपके आर डी शर्मा की बुक है, वहां से भी हम आपको करा देंगे। तो ये आपका टॉपिक हो गया, पहले आप इनको पढ़ के तैयार कर लीजिएगा, हम जल्दी आप सभी के लिए लेक्चर्स भी अपलोड करेंगे। अगला देख लीजिए हमारा सेक्शन नंबर सी। तो अगर हम सेक्शन नंबर सी की बात करें तो सबसे पहले तो एक तो जनरल इंग्लिश आपको आनी चाहिए, जनरली इंग्लिश में जो पूछा जाता है आपका जनरल इंग्लिश, और प्लस में कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन वाला जो होगा आपका सेक्शन वो भी आना चाहिए। कम्युनिकेशन क्या होता है, बैरियर क्या क्या होते हैं कम्युनिकेशन के, ये वाला सेक्शन भी आपको आना चाहिए। तो यहाँ पे देख लीजिए सेक्शन नंबर सी में सबसे पहला जो टॉपिक है यहाँ पे लिख रखा है हमने कॉमन एरर इन इंग्लिश, यानी कि इंग्लिश में कॉमन एरर जो होते हैं उसके ऊपर आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अगला जो हमारा दूसरा टॉपिक आपका देख सकते हो टेंस, तीसरा टॉपिक हमारा आर्टिकल्स, चौथा टॉपिक जो आपका वर्ड्स एंड मीनिंग, ये आपका चौथा टॉपिक हो गया। पांचवा जो हमारा टॉपिक है वो आपका प्रीपोजिशन, आर्टिकल्स और यहाँ पे वर्ड्स, यहाँ हमारा पांचवा टॉपिक हो जाएगा। छठा देखिए, छठा आपका टॉपिक क्या है यहाँ पे करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, यानी कि करेक्ट फॉर्म ऑफ वर्ब ये भी आपको पढ़ना है। अगला देख लीजिए हमारे पास क्या है सेवंथ नंबर पे, तो यहाँ पे देख लीजिए जंबल वर्ड्स हो गए। उसके बाद एट्थ नंबर पे आपका एक्टिव एंड पैसिव वॉइस, ये भी आपको पढ़ना होगा। अगला आपका नरेशन, ठीक है। अगला हमारे पास है ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस, यानी कि सेंटेंस को ट्रांसफॉर्म करना। अगला देख लीजिए हमारे पास क्या है इंटेरोगेटिव सेंटेंस के बारे में आपको पढ़ना होगा। फिर सिनोनिम और एंटोनियम कभी कभी पूछ लिए जाते हैं तो इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये तो बहुत ज्यादा होते हैं तो आप सब ध्यान दीजिएगा किस तरीके से आपको कौन सा सेक्शन पढ़ना है। उसके बाद देख लीजिए हमारा नेक्स्ट क्या है, यहाँ पे देख सकते हो तेरहवें नंबर पे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आएगा आपका। उसके बाद देख सकते हो इलेवन चौदहवें नंबर पे क्या आपका आइटम्स और फेरस आएंगे आपके। और उसके बाद देख लीजिए हमारे पास नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कॉम्प्रहेंशन। तो इस तरीके से आपके पूरे टॉपिक हो गए। और प्लस में आपको कम्युनिकेशन स्किल भी पढ़ना है, मतलब कम्युनिकेशन क्या होता है, बैरियर क्या क्या होते हैं कम्युनिकेशन में, कौन कौन से वेज होते हैं कम्युनिकेशन करने के, तो इन सभी को भी आपको पढ़ना होगा। तो इस चीज को आप ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे घबराइए मत, इतना सारा इंग्लिश का देख के आप बहुत बच्चे घबरा जाएंगे, तो घबराने की कोई भी बात नहीं है। जरूरी नहीं है कि अगर आपको ये सेक्शन नहीं आता, कम से कम मान लो अगर 20 क्वेश्चन आते हैं तो आप कम से कम पास तो कर सकते हो कैसे भी, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है नहीं। अगर आप कैसे भी करोगे तो भैया पाँच छः तो सही कर ही दोगे। तो यहाँ पे हम पाँच छः मान के चल लेते हैं, ठीक है। मान लो बीस क्वेश्चन इसके आ रहे हैं, तो बीस क्वेश्चन इसके आ रहे हैं, तो भाई मैथ में जो बिल्कुल सही है, मैथ के तो सारे कर सकते हो। मान लो आपने पंद्रह कर दिए मैथ के, ठीक है, चलो पंद्रह कर दिए। यहाँ पे देख सकते हो इसके भी मान लो बीस आ रहे हैं, तो यहाँ से आप कम से कम साइंस के कितने निकाल सकते हो भाई, अठारह उन्नीस निकाल सकते हो, नहीं निकाल सकते, इतना कैपेबल तो बन सकते हो ना। अगर ये सेक्शन बी के तो इन दोनों को आप और भी अच्छा कर लीजिए ताकि आप यहाँ पे अच्छा परफॉर्म कर सके, और यहाँ पे तो आप निकाल ही लेंगे जितना आपको निकालना है। तो इन चीजों को आप ध्यान रखिएगा, मैंने बिल्कुल सही तरीके से एक्सप्लेन करके आपको बताया है। तो अगर आप नोट करना चाहते हैं तो प्लीज इसे नोट कर लीजिए, हम जल्दी इसके ऊपर लेक्चर्स वगैरह लाने वाले हैं ताकि आप सभी का एंट्रेंस एग्जाम का प्रिपरेशन हो सके। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना ताकि उन सबकी भी हेल्प हो सके, राइट। तो प्लीज इसे नोट कर लीजिए, मैं हट जाता हूं पहले। तो I think आपने नोट कर लिया होगा, पॉज कर लीजिए, हो गया होगा इतनी देर में तो। चलिए बहुत बढ़िया, इसी के साथ हम वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। मैंने और भी वीडियोस बना रखी है और जल्दी मैं आप सभी के लिए प्रीवियस ईयर की वीडियोस वगैरह प्रोवाइड कर दूं, मेरा मतलब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन वगैरह हम प्रोवाइड करा देंगे, राइट। तो इसी के साथ हम वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं, मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट।